Hello dear students, welcome back to my studymatedelhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग बात करने वाले हैं आकलन कार्यपत्रक 15 यानी कि असेसमेंट वर्कशीट नंबर 15 की, जो क्लास नाइन्थ के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 22 फरवरी 2022 के लिए शेड्यूल किया गया है। प्यारे बच्चों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो देखिए, एक स्रोत दिया है, उसे आपको पढ़ना है और उसे संबंधित कुल आपके इस स्रोत से रिलेटेड चार प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर के रहेंगे। ठीक है, तो आइए उसे देखते हैं। विदेश नीति के मोर्चे पर भी हिटलर को फौरन कामयाबियाँ मिली। जो विदेश नीति की अगर हम बात करते हैं तो उसमें हिटलर को बहुत जल्द ही कामयाबियाँ मिली। 1933 में उसने लीग ऑफ नेशंस से पल्ला झाड़ लिया। 1933 में जो राष्ट्रसंघ था, ठीक है, जिसका निर्माण 1920 में हुआ था, तो उससे जो है हिटलर ने पल्ला झाड़ लिया, मतलब उसे छोड़ दिया, उसे निकल लिया बाहर। 1936 में राइनलैंड पर दोबारा कब्जा किया और एक जन एक साम्राज्य एक नेता के नारे की आड़ में 1938 में ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिला दिया। क्या किया कि 1936 में उसने राइनलैंड पे कब्जा कर लिया दोबारा से और एक नारा दिया, एक जन एक साम्राज्य एक नेता। ठीक है, और इसी नारे की आड़ में उसने 1938 में ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिला लिया। इसके बाद उसने चेकोस्लोवाकिया के कब्जे वाले जर्मन भाषी सुडेटनलैंड प्रांत पर कब्जा किया और फिर पूरे चेकोस्लोवाकिया को हड़प लिया। इस दौरान उसे इंग्लैंड का भी खामोश समर्थन मिल रहा था, क्योंकि इंग्लैंड की नज़र में वर्साय की संधि के नाम पर जर्मनी के साथ बड़ी नाइंसाफ़ी हुई थी। मतलब इंग्लैंड भी मानता था कि जर्मनी के साथ नाइंसाफ़ी हुई है वर्साय की संधि में। घरेलू और विदेशी मोर्चे पर जल्दी जल्दी मिली इन कामयाबियों से ऐसा लगा कि देश की नीयत अब पलटने वाली है, लेकिन हिटलर नहीं रुका। साख्त ने हिटलर को सलाह दी थी कि सेना और हथियारों पर ज़्यादा पैसा खर्च न किया जाए, क्योंकि सरकारी बजट अभी भी घाटे में ही चल रहा है। लेकिन नाज़ी जर्मनी में एहतियात पसंद लोगों के लिए कोई जगह नहीं थी। साख्त को उनके पद से हटा दिया गया। हिटलर ने आर्थिक संकट से निकलने के लिए युद्ध का विकल्प चुना। तो बच्चों, ये थी स्रोत और इससे रिलेटेड आपके चार प्रश्न हैं। ठीक है, इन प्रश्नों के आंसर हम लोग देखेंगे और उसके अलावा भी आपसे जो है पाँच और प्रश्न पूछे गए हैं और नौवें प्रश्न में दो प्रश्न हैं। तो इन सब के आंसर आज हम लोग देखेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये आपके सारे प्रश्न हैं जिनके आंसर हमें आज देखना है। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन पे, जर्मनी ने राष्ट्र संघ से कब हाथ खींच लिया? तो इसमें हम लोग लिख सकते हैं 1933। कैसे लिखेंगे? जर्मनी 1933 में राष्ट्र संघ से बाहर हो गया। दूसरा प्रश्न है, 1936 में जर्मनी में किस स्थान पर फिर से कब्जा कर लिया था? तो 1936 में जर्मनी ने क्या किया कि राइनलैंड पर पुनः कब्जा कर लिया था। तीसरा प्रश्न है, 1938 में जर्मनी और ऑस्ट्रिया को किस नारे के तहत एकीकृत किया गया था? तो जो हिटलर के द्वारा 1938 में नारा दिया गया था वो था एक व्यक्ति एक साम्राज्य एक नेता, और इसी नारे के दम पर हिटलर ने जर्मनी और ऑस्ट्रिया को मिला लिया था। अब देखिए चौथा प्रश्न है, हिटलर को स्केच की क्या सलाह थी? तो देखिए स्केच ने हिटलर को पुनः शास्त्रीकरण में अत्यधिक निवेश न करने की सलाह दी थी, क्योंकि राज्य अभी भी घाटे के वित्त पोषण पर चल रहा था। मतलब जो जर्मनी था उसमें काफ़ी घाटे का चल रहा था हर चीज़, मतलब हर तरीके से आर्थिक तंगी वहाँ पे चल रही थी। अब देखिए ये तो एक एक नंबर प्रश्न हो गए। अब इसके अलावा देखिए अब पांचवा प्रश्न है, वर्साय की संधि के किन्हीं तीन प्रावधानों का वर्णन कीजिए। मतलब वर्साय की संधि में क्या क्या हुआ था, तो उसमें कोई तीन चीज़ आप इसमें लिख सकते हैं। तो आप ऐसे लिख लेंगे, पहला, जर्मनी ने अपने विदेशी उपनिवेशों पर कब्जा खो दिया। जो भी जर्मनी के विदेशी उपनिवेश थे वहाँ से जर्मनी का अधिकार खत्म हो गया। जर्मनी ने अपनी आबादी का दसवां हिस्सा खो दिया और उसके तेरह प्रतिशत क्षेत्र उसके लोहे का 75 प्रतिशत और कोयले का 26 प्रतिशत फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया द्वारा अधिग्रहित किया गया। जर्मनी को अपनी शक्ति को कमजोर करने के लिए संबद्ध शक्तियों द्वारा विसैन्यीकरण किया गया था। तो ये चीज़ें आप इसमें लिख लेंगे। और छठा प्रश्न है, नाजी विश्व दृष्टि क्या थी? तो इसका आंसर हम लोग ऐसे लिख लेंगे, नाजी विश्व दृष्टि, नाजी विचारधारा लोगों के बीच समानता में नहीं बल्कि केवल एक नस्ली पदानुक्रम में विश्वास करती थी और इसके अनुसार नॉर्डिक जर्मन आर्य सबसे ऊपर थे और यहूदी सबसे नीचे। अन्य सभी रंगीन लोगों को बीच में रखा गया था। तो ये नाजियों का दृष्टिकोण था, तो आप इसे ऐसे लिख लेंगे। सातवां प्रश्न है, आर्थिक संकट ने जर्मनी को कैसे प्रभावित किया? तो इसका आंसर हम लोग ऐसे लिखेंगे, जर्मनी में विश्वव्यापी आर्थिक संकट का प्रभाव था और इस दौरान जर्मनी में औद्योगिक उत्पादन 40% कम हो गया। महँगाई बहुत अधिक थी और मुद्रा का अवमूल्यन भी हुआ था, ठीक है, मतलब ह्रास हुआ था मुद्रा का, और भारी बेरोजगारी थी, जिसके कारण सड़क के किनारे खड़े लोगों ने घोषणा की कि वे कोई भी काम करेंगे। जर्मनी में इस आर्थिक संकट के दौरान लोगों की कम क्रय शक्ति के कारण छोटे व्यवसायियों और खुदरा विक्रेताओं को नुकसान उठाना पड़ा। अगला प्रश्न है आठवां, हिटलर ने जर्मनी में नस्ली राज्य की स्थापना कैसे की? तो बच्चों इसका आंसर हम लोग ऐसे लिख लेंगे, हिटलर ने जर्मनी में निम्नलिखित तरीकों से नस्ली राज्य की स्थापना की। ठीक है, पहला इसमें लिख लेंगे, हिटलर ने यहूदियों, जिप्सियों और अश्वेतों को निम्न जात कहा और अवांछनीय कहा। दूसरी चीज़, उन्हें किसी विशेष समारोह और महत्वपूर्ण बैठकों से वंचित कर दिया गया। तीसरा, नाजी केवल शुद्ध नॉर्डिक आर्यों का समाज चाहते थे। चौथा, हिटलर ने यहूदियों और अन्य लोगों को गुलाम मजदूरों के रूप में काम करने के लिए मजबूर किया। उसने उनसे सारे अधिकार ले लिए थे और बताया था कि उन्हें जीवित रहने का अधिकार नहीं है। उनमें से कई कड़ी मेहनत और भूखमरी से मर गए। अब देखिए पांचवा हो जाएगा इसमें, इस तरह हिटलर ने नाजी समाज के बाहर निकलकर एक ऐसा समाज बनाया जो शुद्ध और स्वस्थ नॉर्डिक आर्यों से भरा हुआ था। नौवां प्रश्न में दो प्रश्न हैं, जिसमें पहला है, नाजी शासन ने भाषा और मीडिया का उपयोग सावधानी से किया और अक्सर बहुत प्रभाव के लिए उदाहरणों के साथ व्याख्या कीजिए इसके बारे में। तो इसमें हम लोग ऐसे लिख लेंगे, यहूदियों के इलाज के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले शब्द भ्रामक थे। नाजियों ने यहूदियों की हत्या के लिए विशेष इलाज और अंतिम समाधान जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया।
तथा गैस कक्षा को, ठीक है, गैस कक्षों को कीटाणु शोधन क्षेत्र के रूप में जाना जाता था। मीडिया का इस्तेमाल सरकार के समर्थन को लोकप्रिय बनाने के लिए किया गया था। यहूदी और जो सर, सरकार का विरोध कर रहे थे वे रूढ़िबद्ध थे। विदेशी एजेंटों के रूप में समाजवादी और उदारवादियों पर हमला किया गया। यहूदियों के प्रति नफरत फैलाने के लिए कई प्रकार कई प्रचार फिल्में बनाई गई। एक ऐसी फिल्म थी अनंत यहूदी, जो यहूदी विरोधी जर्मन नाजी प्रोपेगेंडा फिल्म थी। नाजियों का लोगों के दिमाग पर बहुत प्रभाव पड़ा और उनका ध्यान उन लोगों की ओर लगा जिन्हें नाजियों के दुश्मनों के रूप में लेबल किया गया था। नौवें प्रश्न का जो दूसरा प्रश्न है वह है नाजी के किन्हीं पांच प्रावधानों का वर्णन कीजिए। तो बच्चों इसमें हम लोग ऐसे लिख लेंगे कि नाजीवाद के अनुसार निजी व्यक्ति राजनीतिक राज्य के अधीन था और अन्य लोगों के सर्वोच्च नेता के प्रति जवाबदेह था। जो दूसरा है वह है लेवेंसराम की अवधारणा, जिसमें जर्मन साम्राज्य का विस्तार करने के लिए जर्मन राष्ट्र को एक नए क्षेत्रों का अधिग्रहण करना था। एक विशाल जर्मन साम्राज्य के सपनों के उपलब्ध और जर्मन राष्ट्र की सर्वोच्चता सर्वोच्च प्राथमिकता थी। आ, तीसरा हो जाएगा इसमें जातियों और परस्पर मेल को अवांछनीय माना जाता था और इसके लिए चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर के कार्यों का संदर्भ दिया गया। और देखिए नॉर्डिक जर्मनों को शुद्ध माना जाता था जबकि यहूदियों को अशुद्ध के रूप में देखा जाता था। चौथा हम लोग लिख लेंगे कि अपने सभी रूपों में लोकतंत्र और साम्यवाद को समाप्त करना था। और पांचवा हो जाएगा आर्य जात की श्रेष्ठता में एक मौलिक विश्वास था। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट, जो assessment worksheet थी, ठीक है, और ये यहीं पे आपका कंप्लीट होता है। I hope video आपको क्लियर हो, समझ में आया हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कोई कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.